So friends, influencer research किस तरह important है और कितनी useful है आप लोगों के लिए इस वीडियो में आप लोगों को अंधाजा होगा मैं आप लोगों को दिखाऊंगा कुछ examples कि किस तरीके से लोग बहुत थोड़े से लोग हैं जो कि इस service को sell out कर रहे हैं इस वक्त और Fiverr पर अगर हम बात करें तो बड़ी एक low competitive skill है इस वक्त ये और आप easily compete कर सकते हैं दूसरे freelancers के साथ तो अगर आप लोगोंने मेरी previous video देखी हो जो कि मैंने बनाई थी influencer research के उपर हो आप लोगों को easy method सिखाया था कि किस तरह आप influencers को find out कर सकते हैं एक easy method के तुरू बहुत easily आप find out कर सकते हो 500 और 1000 और 2000 influencers को चाहे वो Instagram हो चाहे वो YouTube हो तो आप find out करके अपने client को deliver कर सकते हो ये काम बहुत easily time भी बचता है effort भी बचती है तो मैंने easy method सिखाया वह अपनी previous video में तो अगर किसी ने वो वीडियो नहीं देखी अभी तक तो जाके पहले वीडियो देख लें यहां आपको कहीं screen पर link मिल जाएगा वह आप वीडियो देखें देन आप इस वीडियो पर आए बहुत आप लोगों के लिए helpful होगी और मैं आप लोगों को guarantee देता हूं कि आप ल तो वीडियो को लाइक कर लो चैनल को सब्सक्राइब कर लो बैल आइकन को क्लिक करके लाल नीला पीला कर दो और अब हम बढ़ते हैं अपने Fiverr पर Fiverr open कर लिया है मैंने आप लोगों को दिखाता हूं कि कितना helpful और useful यह skill है आप लोगों के लिए जो मैंने previous वीडियो में स कोई long tail keyword use नहीं करा और इसके उपर आप friends देख सकते हैं कि 437 services available हैं सिर्फ यानि 437 gigs इस पर create हुई हैं इस keyword के उपर तो आप इस keyword पर अगर आप gig बना लेते हैं for example तो आप easily compete कर सकते हैं 437 लोगों को 437 freelancers को जिसमें level 2, level 1 freelancers शामिल हैं तो आप easily compete कर सकते हैं अगर मैं इ इस keyword पर के trend क्या चल ला है इस पर order आपी रहें लोगों को या नहीं तो आप यहां पर देख सकते हैं level 2 seller है level 1 seller है level 1 seller है यहां पर यह level 2 sellers हैं दो अच्छा मैंने उपर के सिर्फ टॉप पर जो चार gig जार ही थी जो freelancers आदे मैंने उनको open किया है ठीक है जी और मैंने उनकी profiles open कर ली हैं मैं आपको gig open करके दिखाता हूं की देखें मैंने उनकी gigs open कर ली मैंने पहले profile open कर ली थी मादरत उसके लिए अच्छा आप देखें I will do an influencer research to find best Instagram influencers देखें यह Instagram influencers find out कर रहे हैं मैंने जो अपनी previous वीडियो में आप लोगों को सिखाया था वो उस method के आप लोग का time और effort बड़ी बचरी थी दूसरा आप उससे Instagram के भी influencers find out कर रहे थे और YouTube के भी कर रहे थे तो दोनों platforms के कर रहे थे जो मैंने अपनी previous वीडियो में तरीका सिखाया था तो आप लोगों के लिए वो वीडियो कितनी helpful होगी आपको अंदाजा हो गया होगा तो अ ठीक है तो यह Instagram influencers find out कर रहे हैं ठीक है अपने client के लिए one order in queue है यह यह यूट्यूब और TikTok influencer find out कर रहे हैं और इनके पास four orders in queue है ठीक है जनाब YouTube influencer मैं आपको सिखाया था यह इनके पास order queue में नहीं है नहीं कीग है पांच orders complete कर चुके हैं यह भी YouTube और Instagram influencer find out कर रहे हैं और यह भ प्राइटिवली नई गीग ही है इनकी 23 orders हुए इस गीग के उपर इनके order queue में नहीं है लेकिन level 2 seller है और यह यह service दे रहे हैं तो friend अब देखना यह है कि आपने gig अगर इस पर बनाई है इस keyword पर तो 437 gigs मैंने आपको बताई थी अब मैं आप लोग एक ऐसी चीज बताने वाल हुआ जो आपको और शायद अच्छी लगे और आपकी जिन्देगी और ज्यादा असान हो जाए कि अगर हम इस keyword पर अपनी gig बनाते है फूर 37 services available है अभी लेकिन अगर हम जाते हैं online sellers के अंदर तो online sellers से 55 sellers online हैं इस वग इस service के उपर तो for example मेरी याप की gig इस keyword पर बनी विये फाइवर पर और मैं इस वग online हूँ तो मेरे number of chances कितने ज़्यादा हाई हो जाते हैं orders लेने के तो friends यही छोटे छोटे moments होते हैं जहाब opportunities grab करते हो तो यही सारा scene है यही खेल है सारा freelancing का तो मकसद से विये था कि जो मेरी previous वीडियो दी बहुत सारे लोग शायद यह सोचें कि यार यह कोई इतना बड़ा काम तो है नहीं influencer research का और यह वह ऐसे बाते होती हैं तो उनको यह वीडियो बना कर दिखाना मकसद यह था कि भाई वो वीडियो कितनी valuable है और beginners के लिए या जिन online earning कर सकें तो उनके लिए बहुत useful method था इजी भी था और यह scale अगर आप सीखते हो तो अब अच्छे हाँ से पैसे कमा सकतो इंटरनेट से तो वीडियो आई होप कि आप लोगों को पसंद आई हो और अगर वाकई पसंद आ गई है तो like नहीं कि अभी तक तो भाईया like कर दो फिर से बोलनो चैनल को सब्सक्राइब कर लो मुझे सब्सक्राइबर्स की बड़ी नीड है चैनल को सब्सक्राइब कर लो support करो मैं चैनल को और मुझे motivate करो ताके मैं regularly इस तरह की वीडियो आप लोगों के लिए लाहता रहूं और आपको motivate करता रहूं online earning के लिए अगली व अधरवालों का रखिये ख्याल अल्लाँ आफ़स।